रिलेशन्शिप में पैशन तो हर कोई चाहता है पर किसी गलत आदमें से हो पाना या हमें बर्बात कर सकता है इसी थीम के साथ 2005 की मूवी असाइलम आती है इसमें मेंटल हॉस्पिटल के डॉक्टर के वाइफ काफ है एक पैशन के साथ हो जाता है इसके बाद आगे क्या होग कि जानने के लिए अन तक जरूर देखते रहेगा स्टार्ट करने से पहले में आप सबसे रिक्वेस्ट करता हो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज यसे लाइक और कमेंट जरूर करती जगा बिना इस दिरिक है एक स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट हो यहाँ पर उसका हस्बन भी था स्टेला इस मूमेंट पर जरा इंटमेसी चाहती थी उसका हस्बन कहता है मुझे जरा काम है यहकर वो चला गया यहाँ पर एक्चुली डॉक्टर मैक्स को नहीं जॉप मिली है इसी वज़े से आय हुए थे डॉक्टर मैक्स अब एक असायलम कुन सी है पिटर गहते हैं कि पैशन इंटिमसी इनकी वज़े से जो भी लोग पागल हुए है इन्हें वो ट्रीट करते है वो सेक्सोलोजी के डॉक्टर है स्टेला ने पूछा इसके बारे में तुम्हारी वाइफ को क्या लगता है पिटर ने कहा कि मैंने शादी नहीं की प् मैक्स को अच्छा नहीं लगा यह बात उससे वो कहता भी है एक्चुली मैक्स की जगा पिटर प्रोमोशन चाहता था यह मैंनेजमेंट को सही नहीं लगा इसलिए मैक्स को जॉब मिली है मैक्स टेला से कहता है यहां के पूरे इन्वार्मेंट में तुम घुल मिल जाओगी दूसरे डॉक्टर्स के हॉस वाइब्स के साथ उसे मिलना पड़ेगा अगली दिन सब वाइब्स मिलकर हॉस्पिटल के एक इवेंट की प्लानिंग करे थे स्टेला को इसमें थोड़ा भी इंट्रेस नहीं था वो हॉस्पिटल से बहार आते वक्त किसी अलगी कॉर्नर में स्टेला डर कर वहां से भाग रही थी तो पीटर से लेकार जाता है एडिगर भी हॉस्पिटल का पेशेंट ही है तो उसे आस-पास के काम जैसे की गार्डनिंग ये करने के पर्मीशन है एडगर और चारली ये दोनों खेल रहे थे ये अपनी मदर को दिखाने के लिए हो गया एडगर के बारे में रात में स्टेला मैक्स के साथ बात करती है वो पुछती है क्या चारली का ए मैक्स कहता है कि पिटर को सकल्प्चर अच्छे लगते है और वही एडगर बनाया करता था अगली दिन स्टेला फिर से एडगर से मिलने के लिए उससे कहती है तुम सकल्प्चर हुआ करते थे एडगर कहता है कि मैं अभी भी हूँ वो पुछती है कि तुम कितने सालों से आ एडगर गहता है कि 5 साल हो चुके है, वो कहता है कि मैंने अपनी वाइफ को मारा, उसने मुझझे धोका दिया था, एक दिन गार्डन में खेलते-खेलते चार्ली को चोट आ गई थी, तो एडगर उसे गर में लेकर आया, सब को लगा कि एडगर ने उसे कुछ किया होका, पर ली एक पेड़ पर चड़ते होए नीचे गिर गया था बाद में सब क्लेर होने के बाद ये एड़कर को थैंक्यू कहते है अगली दिन स्टेला अपने गार्डन पर काम कर रही थे एड़कर उसके पास आया वो कहता है तुम्हारा बेटाई एडवेंचरर है शायद तुम से आ इस बात पर जादा धान नहीं देती इस इवेंट में होस्पिटल के पेशन्ट भी जॉइन कर सकते है तो एड़कर भी वहाँ था वो स्टेला के पास जाकर उसे डांस के लिए पुछता है स्टेला भी इसके लिए मान गई आज मैक्स जब बेड में आया तो बहुत ही नेक सीन में चला जो अपने गार्डन में हंग आउट कर रही थी तो एड़कर उसके पास आया उसे फूल गिवट दिया स्टेला कहती है कि मैं एक्सेप नहीं कर सकती है एड़कर कहता है इसके पीछे जो मीनी है सिर्फ वो तुम एक्सेप्ट कर लो मेरे साथ डांस करने के यहां काम करता है वहाँ पर पहुच जाती है एडगर भी समझ गया और डारेक्ली उसके साथ इंटिमेट हो जाता है मैक्स हमेश अपने काम में बीजी रहता था तो स्टेला और एडगर एक दूसरे से मिलना कंटिन्यू करते हैं एक दिन पीटर ने एडगर को उसकी प्रोगर में शायद इंटरस्टेड हो उसके साथ तुमने डांस किया उसे फुल गिफ्ट किये एडगर कहता है कि वो काइंड है इसलिए मैंने सब किया था मैं सिर्फ दिखाना चाहता था कि मैं औरतों के साथ रह सकता हूँ एडगर कहता है मुझे पसनेटी डिसॉर्डर था और वो स्टेला के लिए जल्दी से आसे बाहर निकलना था एक दिन स्टेला और मैक्स उनके कोवर करके साथ डिनर कर रहे थे यहाँ पर इनकी एडगर के बारे में डिसकेशन होती है डॉक्टर पीटर से पूछा जाता है कि उसे कब छोड़ेंगे पीटर कहता है कुछ सालों के लि नहीं बोलना चाहिए था स्टेला कहती है कि मैंने जो भी कहा इस सब कुछ सही था कुछ दिनों के लिए मैक्स की मदर इनके पास आई हुई थी तो इन दिनों में स्टेला और एडगर यह दोनों बाहर जा रहे थे तब ही एडगर घर में आ गया उसे रहा नहीं गया और सिल्दी सिहा से बाहर निकल जाता है और यह सब चारली ने देख लिया था फिर से मैक्स की मदर और चारली बाहर निकले और आगे गये तो चारली गयता है कि मैंने एडगर को घर से बाहर निकलता देखा था मैक्स की मदर को पता चल गया कि स्टेला और एडगर में कुछ है इस बात से वो बहुत ही गुस्सा थी एड़कर मेंडल हॉस्पिटल से भाग चुका है इसी बात को लेकर हॉस्पिटल के हेड मैक्स और स्टेला से बात करते है हॉस्पिटल के हेड़को सब कुछ पता चल गया था मैक्स गहते हैं तुमारी वाइफ ने उसे इंकरेज किया यहाँ से भाग जाने के लिए यह बहुत ही बड़ा इशू बन गया था इन दोनों की जाने के बात हॉस्पिटल हेड पिटर से बात करते है इस इंसिडन्ट की वज़े से इनके हॉस्पिटल की रेपिडिशन खराब हो जाएगी यह मैक्स को निकाल देना जाते थे पर पिटर कहता है वैसे भी हमें वर्कलोड बहुत ही जादा है अगर हमने इसका बहुत बड़ा इशू बनाया तो हमें ही प्रॉल्लूम होगा वक्त के साथ हम वैसे भी मैक्स को निकाल देंगे होस्पिडल हेड गहते है इस टेला इदनी पागल कैसे हो सकती है पिटर ने कहा कि वो प्यार में थी इसी वज़े से उसने इसब किया इसके बाद पिटर मैक्स से मिलनी के लिए आया मैक्स कहता है तुम एडगर से अपसेस्थ है इसी वज़े से तुमने उसे काम में लगाया पिटर ने कहा तुम्हारी वाइफ ने उसे अंस्टेबल किया इसी वज़े से वो भाग गया मैक्स को लगा अब उसे फायर कर दिया जाएगा पर पीटर कहता है इन सब के बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए चीजे जीस तरह से थी उसी तरीके से चलने दो नेकसिन में चारली स्टेला से बात करता है कहता है अगर एडगर पकड़ा गया क्या ओटरबल में होगा उसे लगता है इशायद एडगर अपनी बोट में औस्टेलिया चला गया है स्टेला को भी इमेजिन करना अच्छा लगता है एक दिन स्टेला गार्डन में खड़ी होकर अकेली को सोच रही थी उसके पास पीटर आया कहता है मुझे तुम्हें हेल्प करने दो जो भी हुआ इसके बारे मुझे से बात करो पर स्टेला चली जाती है डिनर पर स्टेला ने मैक से कहा यह मुझे क्रिस्मस के लिए कुछ शॉपिंग कर रही है इसलिए मैं सिटी में जाने वाली हूँ सिटी में आकर वो एक आदमी से मिली जो एडगर का कलीख हुआ करता था वो उसे कहता है कि एडगर अवे भी यही है फिर वो एक जगा पर एडगर से मिलने के लिए उसे लेकर गया एडगर ने कहा यह जब तक सेफ नहीं था तब तब मैंने तुमसे कॉंटेक्ट नहीं किया मैं तुमें छोड़ कर नहीं जा सकता इसके बाद दुनों इंटिमेट हो गए रात में स्टेला जब घर पर आई तो मैक्स उसे बोचता है तुम शौपिंग करने के लिए कही थी वहाँ से लाया क्या यह मुझे दिखाओ स्टेला ने कहां यह वह सब क्रिस्मस के लिए गिफ्ट है मैक्स को लगता है कि स्टेला कुछ गड़वर्ट कर रही है तो उसे वह अभी के अभी दिखाने के लिए कहता है स्टेला ने ओल्रेटी गिफ्ट लाया था जो से वह दिखा देती है मैक्स को बुरा लगा और फिर वो स्टेला के साथ इंटिमेंट हो जाता है स्टेला और एडगर का मिलने जुलने का सिलसिला स्टार्ट हो गया था एक दिन एडगर उसे कहता है प्लीज मेरे साथ आकर हो मैं तुमें शेर नहीं कर सकता पूरी तरीके से मेरी बन जाओ स्टेला इस तरह से अपने बेटे चारली को छोड़ नहीं सकती एडगर कहता है हम उसका भी एक तरीका निकाल लेंगे इसके बाद नेकसिन में गार्डन में स्टेला और पीटर फिर से मिलें पीटर स्टेला पर नजर रख रहा था वो कहता है तुम आज कल सिटी में जा रही हो शायद एडगर से मिल रही हो वो बहुत ही जादा डेंजरस है अपनी वाइफ को क्रूली उसने मार दिया था वक्त के साथ तुम्हारे साथ भी वही करेगा तुम इतनी बड़ी फूल नहीं हो सकती यह सब पहचानो ना स्टेला ने सब चीजों के बारे में सोचा और वो डारेक्टली एक रात घर से भाग कर एडगर के पास आके चारली मैक्स से पुछता है कि मदर कहा है मैक्स कहता है कि वो जल्दी वापस आ जाएगी मैक्स को बहुत बुरा लगा स्टेला और एडगर यह तोनों बहुत ही मज़े में थे एडगर का फ्रेंड जिसका नामे निक यह भी इनके साथ ही रहा गरता था यह तिनों में लगर हैंग आउट करते थे एक दिन स्टेला जो शॉपिंग करने के लिए बाहर गई तो निक उसका पीछा करता है स्टेला समझ गी कि एडगर ने निक को उस पर नज़ार रखने के लिए कहा हुआ था वो इस वार बहुत ही गुसा हो जाती है एडगर उसे कहता है कि मुझसे गलती होके यह फिर से मैं नहीं करूंगा एडगर अपने स्कल्चर पर काम कर रहा था तो स्टेला कहती है तुम्हें मेरे हजवन की तरह ही कर रहे हो हमेशा काम में बिजी रहते हो एडगर उसे पकड़ लेता है और इंटिमेट हो जाता है कहता है क्या है तुम्हारे हजवन की तरह है इसके बाद स्टेला का बड़े था एडगर उसका फ्रेंड और स्टेला इन सबने मिलकर इसे सेलिब्रेट किया एक दिन निक ने स्टेला को कनफेस किया गयता है कि मैं तुमसे और एडगर से तुम दोनों से प्यार करता हो निक स्टेला को किस कर लेता है पर इस बात से एडगर बहुत ही जादा खुरसा हो गया उसने निक को बहुत मारा अब निक यहाँ से जा रहा था कहता है तुम्हारा एडगर के साथ रहना सही नहीं है वो आज कल आउट आफ कंट्रोल हो रहा है लास्ट टाइम जब उसने अपनी वाइफ को मारा था तो उसी टाइब के पैटर्न मुझे फिर से उसमें दिख रहे है स्टेला इस बात को मानती नहीं अब इसके बाद कुछ दिन गुजर गए एडगर ज़रा आउट आफ कंट्रोल हो रहा था स्टेला फेसे निक से मिली निक कहता है एडगर को डॉक्टर की जरुवत है ये दोनों बात कर रहे थे ये एडगर ने देख लिया स्टेला की घर पर आने की बाद उसे बहुत मारता है एक दिन हॉस्पिटल को स्टेला और एडगर कहा रहते है इसके बारे में पता चल गया हम ये भी कह सकते हैं कि शायद निक ने इनका पता दे दिया था इसके बाद वो लोग जाकर स्टेला को फेसे वापस लेकर आते है स्टेला को एक रूम में बन कर दिया गया था मैक्स उसके पास आया कहता है अगर मैं चाहो तो तुम्हें यहाँ बन कर सकता हो पर तुम्हारे बेटे को तुम्हारी जरुत है उसे फिर से घर लेकर गया जो भी इंसिडन्ट हुआ इसके बाद मैक्स को होस्पिटल से निकाल दिया गया है वो एक छोटे से टाउन में आकर अब रहता है रात में स्टेला चारली से मिली वो उसे सौरी कहती है उसने कहा कि मैं अब तुमें चोड़ कर कहीं भी नहीं जाऊंगे एक दिन होस्पिटल में एडगर ने कॉल किया मैक्स के बारे में पुछा वहाँ पर एक लेडी थी उसने मैक्स का पता उसे दे दिया इस सब बात के बारे में पिटर को पता चल गया वो मैक्स को वान कर देता है कि शायद एडगर वहाँ पहुच जाएगा स्टेला ने उस ताउन में अपनी लाइफ कंटिन्यू की थी चारली को एक दिन वो स्कूल से पिक अप करती है चारली ने कहा कि मैंने आप से जूट कहा था मेरी एक फिल्ट्रिव है जहाँ पर पैरंस भी आज सकते है चारली ने फाइनली सच कहा तो स्टेला को अच्छा लगता है उसे समझ लेती है कहती है कभी कभी हमें जूट कहना पड़ता है उसने कहा कि मैं जरूर तुमारे साथ फिल्ट्रिव पर आउंगी एडगर ने स्टेला से कॉंटेक्ट कर लिया था तो एक सुमसान से जगा परो मिलते है एडगर कहता है चलो यहाँ से भाग चलते है मैं तुमारी बीना रहे नहीं सकता जैसे कि हम पता है यह मैंस को सब चीज़ों के बारे में पता था उसने स्टेला पर नजर रखी थी तो जल्दी से सब लोग वहाँ पर पहुँच कर एडगर को अरेस्ट कर लेते है मैंस ने स्टेला से कहा था सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा सिर्फ उसे उसके साथ फेटफुल रहना है वो अब गुसा है पर फिर भी कहता है प्लीज उसे जाने दो फिर से हमारी लाइव जिस तरीके से थी उसी तरीके से कंटिनू करते है इसके बाद नेकसिन में स्टेला चारली के साथ फिल्टरी पर आई हुई थी चारली रिवर के पास कुछ फिश पकड़नी के लिए गया स्टेला उसे देख रही थी पर अपने ही खायलों में गुम थी चारली का पेर फेसला और वो पानी में डूप जाता है स्टेला अपने ही खायलों में थी तो उसका ध्यान नहीं था चारली की डेथ हो जाती है इसके बाद स्टेला शॉक में थी मैक्स बहुत रोया वो स्टेला से कहता है अब तुम शौक में हो पर इसके बाद ग्रीफ आएगी तुम्हें बहुत दर्थ होगा यह सब सैडनेस में टर्न हो जाएगा और इस सैडनेस पुरी जिन्दगी पर तुम्हारे साथ रहेगा तुमने क्या किया है यह हमेशा तुम्हें याद रहेगा स्टेला को भी अब मेंडल होस्पिटल में डाल दिया जाता है पिटर ने आकर उसे बात कि कहा कि स्टेला भी इसे होस्पिटल में है जो भी हुआ था इस सब के बारे में उसने उसे बता दिया एडगर अभी भी कुछ भी नहीं बोलता अब इसके बाद स्टेला को हॉस्पेडल में कुछ टाइम गुज़र चुका है पीटर स्टेला को उसके प्यार के बारें बुच्छता है स्टेला गहती है कि मुझे नहीं लगता कि कभी मैंने एडगर से प्यार किया था अब मैक्स डॉक्टर ने रहा किसी दूसरी जगा पर जाकर वो बच्चों को टीच करने का काम करता है और कुछ दिन गुजर गए और पीटर ने स्टेला को फिर से बुलाया पीटर गयता है तुम्हें सुपर विजन की जुरूरत है पर तुम बाहर जा सकती हो एक दिन स्टेला पीटर से बुच्चती है कि एडगर भी इसी हॉस्पिटल में है पीटर कहता है कि हाँ हर साल हॉस्पिटल का एक इवेंट होता है जहाँ बस सब पेशन एक दूसरे से मिल सकते है यहाँ पर स्टेला एडगर से मिल सकती थी पीटर एडगर से मिलने के लिए आया उसने कहा उस राप तुम स्टेला से मिल सकते हो पीटर कहता है कि एक कंडिशन है तुम उससे बात करनी पड़ेगे अपनी रिकावरी में ध्यान देना पड़ेगा एडगर कहता है कि तुम उसे फेल कर दोगे जैसे मैंने किया जिसे उसके हस्बन ने किया अब इनके इवेंट का दीन आया फिर से स्टेला ने वही ड्रेस पहना था जो मैस के साथ आने पर उसने पहना हुआ था पीटर को ड्रेस बहुत अच्छा लगता है एडगर इस इवेंट में आ रहा था पर पीटर उसे मिलनी के लिए गया कहता है मैंने अपना माइंड चेंज कर लिया तुम उससे नहीं मिल सकते है यही बात आकर पीटर ने स्टेला से भी कही स्टेला एक्च्छल में एडगर से मिलनी के लिए यहाँ आई हुई थी उसने पीटर से शादी करने के लिए हाँ सिर्फ एडगर से मिलनी के लिए की थी अब वो एडगर से मिलनी पाएगी तो उसे बहुत बुरा लगा वो डारेक्ली हॉस्पिटल के टेरिस पर गे और वहाँ से सुसाइट कर ली वो भी भी थोड़ी सी जिन्दा थी पीटर उसके पास आया स्टेला कहती है प्लीज मुझे अक्यला छोड़ दो उसकी डेथ हो जाती है स्टेला के मरने के बाद मैग्स भी उसके ग्रिव पर आया उसे बहुत बुरा लगा यही पर इस मूवी का इंड हो जाता है स्टेला एक्चुल में एडगर से अफसेश थी जिस पैशन को ढूंड रही थी उसे अपने हस्बंट से कभी भी मिल नहीं पाया इसलिए ओएडगर के पास गई उसका पैशन बहुत ही जादा अफसेश यूप पयार में बदल गया वो हमेशा उसके बार में सोचती रहती थी और इसी वज़े से उसे अपने बेटी को भी लौश करना पड़ा इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी सिर्फ वो उसे ही चाहती रही जब वो उससे मिल नहीं पाय तो खुद कोई उसने हर्ट कर दिया उसके अपसेशन ने उसके जान ले ली इसके साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको एक्सपेशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब करतीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दाउने मत भूलेगा हम वेसे मिलेंगे और एकने मुवी के साथ तब दक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखना बस स्टेला की तरह नहीं